RBD ओलिन, RBD palm तेल ड्यूटी फ्री आयात की तय सीमा अनिश्चित काल तक के लिए बढ़ाने के बाद अब सरकार ने उड़द तुअर आयात की समय सीमा को भी 31 मार्च 2024 तक बढ़ा दिया है। इससे पहले ये समय सीमा 31 मार्च 2023 को समाप्त हो रही थी। सरकार ने इस बार समय से काफ़ी पहले ही आयात की समय सीमा बढ़ाकर कारोबारियों को राहत दे दी है। चूँकि अब बर्मा वालों को उड़द बेचने का काफ़ी समय मिल गया है, इसे ध्यान में रखते हुए नीचे भाव में घटाकर बिकवाली रुकने की संभावना है। भारत ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के साथ एक समझौता किया है। केंद्र सरकार ने तय किया है कि ऑस्ट्रेलिया से ड्यूटी फ्री मसूर की सीमा नोटिफिकेशन के अनुसार 2023 में 1.5 लाख टन ड्यूटी फ्री आयात हो सकेगा। 1.5 लाख टन के ऊपर मसूर आयात पर 50% कर देना होगा। भारत ने जनवरी अक्टूबर 2022 के दौरान ऑस्ट्रेलिया से 196,774 टन मसूर आयात किया। सरकार के नोटिफिकेशन के अनुसार यह नियम जनवरी दिसंबर के दौरान कैलेंडर वर्ष के लिए लागू होगा और इसका नोटिफिकेशन भी जल्द जारी होने के आसार हैं। इसके चलते फिलहाल उड़द और तुअर के बढ़ते दामों में रुकावट की स्थिति बन सकती है। हालांकि तुअर का उत्पादन इस बार कम होने से फिलहाल लंबी मंदी तुअर में नजर नहीं आ रही। तुअर दाल और उड़द में ग्राहकी कम रहने से फिलहाल गिरावट देखने को मिल रही है। Bureau report, Market Times TV.